तो हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे। तो तैयारी चल रही है तुम्हारी अच्छे से, ऐसे मैं तुमसे उम्मीद करता हूँ अच्छे से पढ़ रहे होंगे, नोट्स बना रहे होंगे, नोट्स बनाने के साथ साथ रिवीजन कर रहे होंगे। तो मुद्दा यह है कि हमारा दो टॉपिक कंप्लीट हो गया है, जिसको भी यहाँ से मेरे से नोट्स बनाने, एक बार प्रॉपरली नोट्स बना लीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो मैं आपको बता दूँ, आप अगर यहाँ आए हो तो मैं आपसे <clears throat> वादा करता हूँ, आप प्रॉपरली पढ़ो, रोज़ पढ़ो, रोज़ एक क्लास लो और आपको उत्तराखंड के सबसे बेहतर और बेहतरीन नोट्स मैं प्रोवाइड करवा दूंगा आने वाले तीन चार महीने में, ठीक है। इससे पहले ही करा दूंगा, इंपॉर्टेंट चीज़ें सारी कंप्लीट हो जाएगी, बाकी मिससेलिनियस चीज़ें तो कभी भी ख़त्म नहीं होगी यार, सालों सालों तक ख़त्म नहीं होगी, ठीक है। तो बोलने का मतलब है नोट्स एक बार दे दोगे तभी तो आप प्रैक्टिस सेट लगाओगे, जब आपको आता ही नहीं है तो आप कैसे प्रैक्टिस सेट लगाओगे। तो पहले नोट्स बना लेते हैं अच्छे से। history पढ़नी होगी तो history की पूरी प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, उम्मीद करता हूँ कि आपने उससे पढ़ा भी होगा और आपको वो याद भी हो गया होगा। और उसके बाद जिला सीरीज़ की भी प्लेलिस्ट बन चुकी है और जिला सीरीज़ भी कंप्लीट हो गया है। आज से उत्तराखंड का एक और टॉपिक पढ़ेंगे। मैंने आप लोगों से पूछा भी था क्या पढ़ाना है, तो दो चार बच्चों ने मुझे सजेशन भी दिया था और काफ़ी अच्छा सजेशन है, इसलिए पढ़ने की कोशिश भी करते हैं, ठीक है। हम पढ़ेंगे <clears throat> उत्तराखंड के आंदोलन। अगर मैं परसों ईओ के पेपर की बात करूँ ना मेरे दोस्त, तो ईओ के पेपर में यहाँ से पाँच से छः क्वेश्चन बने थे। तो ये क्वेश्चन, ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है, इसकी तुम महत्वपूर्णता समझ सकते हो, ठीक है। वो जयानंद भारती का दलित वाला, वो भी दलित सुधार आंदोलन में तुम उसे पढ़ोगे, ठीक है। इधर से ही तुमने पढ़ा होगा वो पॉइंट भी। हैप्पी क्लब वाला पॉइंट जो पेपर में आया था वो भी इधर से तुम पूछोगे। चिपको मूवमेंट वाला पॉइंट वो भी इधर से ही आ रखा था। तो यहाँ से वो जो पृथक राज्य आंदोलन वाला टॉपिक आ रखा था क्वेश्चन पेपर में, पर्वतीय विकास निगम समथिंग करके, वो भी यहीं से क्वेश्चन आ रखा था। तो उत्तराखंड के आंदोलनों वाले टॉपिक से कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन थे चालीस नंबर के उत्तराखंड में। तो इस टॉपिक की इंपॉर्टेंस ही बहुत है। आज तक आपने कैसे पढ़ा, क्या पढ़ा, उसका मुझे कोई इशू भी नहीं है, मुझे नहीं पता, बट जो मैं पढ़ाऊंगा, जो मेरे नोट्स हैं, मैं सारे आंदोलन एक साथ ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। मैं तुम्हें अलग अलग करके नहीं पढ़ाने वाला हूं, मैं तुम्हें सारे आंदोलन एक साथ पढ़ाऊंगा। बाकी जब उस टॉपिक के बारे पर्सनली आएगी तब मुझसे कुछ मत कहना। मेरे नोट्स में आपको उत्तराखंड के आंदोलन कैसे पढ़ने के लिए मिलेंगे। उत्तराखंड में अनेक आंदोलन हुए हैं। अब पहला आंदोलन पढ़ेंगे हम, स्वतंत्रता संग्राम वाले आंदोलन। अच्छे से नोट्स बनाए, मैं क्या कह रहा हूं, मैं तुम्हें अपनी तरीके से पढ़ाऊंगा, जो मेरे नोट्स है जैसे मैंने बना रखे वैसे पढ़ाऊंगा। आपने इससे पहले क्या पढ़ा वो मेरे लिए मैटर नहीं करता है ये आंदोलन। तो हम इस वाली हेडिंग में सिर्फ वो चीजें पढ़ेंगे मेरे दोस्त कि जिन्होंने हमारे देश को आज़ादी दिलाई है, देश की आज़ादी में जिसका योगदान है, हम सिर्फ इसमें वही पढ़ने वाले हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ेंगे। इसके अलावा दूसरा आंदोलन होता है उत्तराखंड में, जो दूसरे आंदोलन हुए थे वो हुए थे पृथक राज्य आंदोलन। पृथक राज्य आंदोलन, ये बात ध्यान में। पहले तो हमने देश को आज़ादी करने के लिए आंदोलन करे थे कि हमारा देश बस आज़ाद हो जाए, और जब देश आज़ाद हो गया उसके बाद हमारे आंदोलन शुरू हो गए थे कि उत्तराखंड को अलग बनाना है। तो इस वाले हेडिंग में सिर्फ वो चीजें पढ़ेंगे जिनका योगदान उत्तराखंड को अलग बनाने में, दैट्स इट. फिर उसके बाद तीसरे नंबर पे जो आप आंदोलन पढ़ने वाले हो मेरे दोस्त, आप पढ़ोगे सामाजिक सुधार आंदोलन। क्या पढ़ोगे आप? सामाजिक सुधार आंदोलन। परसों सामाजिक सुधार आंदोलन से भी आ रखा था क्वेश्चन पेपर में, डोला पालकी वाला। ऐसे आंदोलन जिनका उद्देश्य सिर्फ समाज को सुधारना था, समाज में फैली हुई कुरीतियां थी उनको सुधारना था। जैसे शिल्पकार सुधार आंदोलन हो गया, शराबबंदी आंदोलन हो गया, कुली बेगार प्रथा आंदोलन हो गया, नायक जाति आंदोलन हो गया। तो इन आंदोलनों का मुख्य उद्देश्य क्या था? समाज को सुधारना। तो इसी हेडिंग में, इसी टॉपिक में मैं तुम्हें यह भी पढ़ा दूंगा सामाजिक सुधार आंदोलन। बस शर्त ये तुम नोट्स तो बनाओ, शर्त ये तुम याद तो करो। और इसी आंदोलन में वाली सीरीज में मैं तुम्हें एक और चीज पढ़ा दूंगा, और वो पढ़ा दूंगा पर्यावरण संबंधी आंदोलन। परसों पर्यावरण संबंधी आंदोलन से भी पेपर में क्वेश्चन आ रखा था, वो जो पूछा गया था कि कुली बेगार के लिए वो टीम किसने भेजी थी, कहां से आई थी, साइमंड्स कंपनी वाली। इसी में आप कुली वो चिपको मूवमेंट, पर्यावरण आंदोलन, भिलंगना नदी घाटी आंदोलन, कोका कोला आंदोलन, उफरे खाल वाला आंदोलन। तो जिस भी आंदोलन का संबंध पर्यावरण से होगा, पर्यावरण के लिए भी आंदोलन हुए थे, वो चीजें हम पढ़ लेंगे। और इन आंदोलनों के अलावा भी कुछ छूटेगा उनको लास्ट में वन लाइनर क्वेश्चन के फैक्ट तो मैं पढ़ाता ही तो उसमें पढ़ा दूंगा। तो आज से हम क्या पढ़ने वाले हैं? उत्तराखंड के आंदोलन। और उत्तराखंड के आंदोलन को हम चार भाग में पढ़ेंगे। तो पहला भाग था स्वतंत्रता संग्राम वाले आंदोलन, राज्य के पृथक राज्य आंदोलन, सामाजिक सुधार आंदोलन और पर्यावरण संबंधी आंदोलन। पढ़े ऐसे कि पढ़ा सको, ऐसा नहीं कि कहीं पर भी कुछ भी पढ़ रहे हो। आंदोलन पढ़ेंगे तो कंप्लीट आंदोलन पढ़ेंगे। जब तक देश आज़ादी, देश की आज़ादी के में उत्तराखंड का क्या योगदान है, उनको उत्तराखंड को बनाने के लिए क्या क्या हुआ, वो समाज को सुधारने के लिए क्या क्या हुआ वो, और पर्यावरण को संबंधी जो आंदोलन क्या क्या हुआ। तो आज से हम एक नए टॉपिक की ओर जा रहे हैं। दो टॉपिक कंप्लीट जीरो से लेके हीरो तक पढ़ाया, हिस्ट्री और जिला सीरीज। आप पढ़िएगा और महत्वपूर्ण करके नोट्स बनाएगा, बेहतरीन डाटा दिया हुआ है। और ऐसी एक बेहतरीन डाटा आज से आपका शुरू हो जाएगा उत्तराखंड के आंदोलन। तो मेरे दोस्तों, तो दगड़ियों, पहली हेडिंग क्या डालोगे आप दोस्त? क्या बोला था? उत्तराखंड का स्वतंत्रता, उत्तराखंड का स्वतंत्रता संग्राम में योगदान। उत्तराखंड का स्वतंत्रता संग्राम में क्या योगदान है वो देखते हैं। पहली बात तो उत्तराखंड का स्वतंत्रता संग्राम में बहुत ज़्यादा योगदान नहीं है। क्यों? क्योंकि जब हमने कुमाऊं कमिश्नरी पढ़ी थी ना, समझो इस बात को, तो कुमाऊं कमिश्नरी में जो रूल ब्रिटेन से आते थे, रेगुलेटिंग वाले रूल्स, वो तो उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में लागू भी नहीं होते थे। यहाँ पे कुमाऊं कमिश्नर अलग से रूल बनाता था और जो बहुत ईजी होते थे, बहुत पोलाइट रूल होते थे। तो कहीं ना कहीं ये भी देखने के लिए मिला था कि गढ़वाल या कुमाऊं की जनता अंग्रेजों से ज़्यादा परेशान नहीं थी। अब वो अंग्रेजों से ज़्यादा परेशान नहीं थी तो विरोधी क्यों करेंगे? तो बहुत कम ही योगदान है उत्तराखंड का आज़ादी में। ये नहीं बोलूँगा नहीं है, बहुत सारे लोगों ने कुर्बानी दी है, जाने गई है। kalu mehra का नाम तो तुमने सुना ही होगा, कल परसों भी पढ़ा था हमने kalu mehra जी के बारे में। ऐसा नहीं बोलेंगे कि नहीं है योगदान, बट कम है। और गढ़वाल और कुमाऊं में भी जो तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो कुमाऊं वालों का योगदान ज्यादा है। तो जितना भी योगदान है उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं कि क्या उत्तराखंड वालों ने देश की आज़ादी में क्या-क्या योगदान दिया था, उसको लाइन से पढ़ने की कोशिश करेंगे बारी-बारी से जो भी आएगा, ठीक है। उसके बाद अभी मैं पहले बता रहा हूं, मैं सिर्फ वही आंदोलन लिखाऊंगा जिसका देश की आज़ादी में कुछ ना कुछ योगदान होगा, अदरवाइज नहीं। उसके बाद हम पढ़ेंगे जिसका उत्तराखंड को बनाने में योगदान होगा, सिर्फ वही, उसके अलावा नहीं। उसके बाद समाज को सुधारने वाले आंदोलन और उसके बाद पर्यावरण वाले आंदोलन, अलग-अलग पढ़ेंगे, एक साथ पज्जल नहीं कर देंगे। तो मैंने आंदोलनों को चार भागों में डिवाइड कर दिया। आज से पढ़ना शुरू करिए, पढ़े ऐसा कि पढ़ा सको। लिखिएगा, आज़ादी की जब भी बात आएगी तो देश को आज़ाद करने के लिए सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। तो पहली हेडिंग होगी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। देश की आज़ादी में सबसे पहले नाम यही आता है, सबसे पहले पूरे देश में। ये कब शुरू हुई थी? <clears throat> ये शुरू हुई थी 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। और कहां से शुरू हुई थी? तो मेरठ से शुरू हुई थी। इसीलिए मेरठ को क्या कहते हैं? क्रांति का नगर मेरठ को कहते हैं। और इसीलिए 10 मई को कौन सा डे मनाया जाता है? क्रांति दिवस मनाया जाता है। ठीक है, ये बात समझ में आई? कोई दिक्कत तो नहीं होगी? इसके अलावा इस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से क्वेश्चन पेपर में आते, बट जीके में, वो जीके में जब पढ़ाऊंगा, history पढ़ाऊंगा तब पढ़ाऊंगा। बहुत सारे पॉइंट, बहुत लंबा टॉपिक है, ठीक है। इसको बहुत सारे कारण थे, धार्मिक कारण थे, आर्थिक कारण थे, सामाजिक कारण थे, तो इनको हम पढ़ेंगे। तात्कालिक कारणों में तो चर्बी लगा कारतूस था, बट हम फिलहाल उत्तराखंड पढ़ रहे हैं। उत्तराखंड में इसका क्या इफेक्ट पड़ा वो देखते हैं। अगर इस समय बोलेंगे जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी तो भारत के वायसराय कौन थे?
पूरे जीके में। तो भारत के वायसराय थे लॉर्ड कैनिंग। ये क्वेश्चन तो बहुत बार उत्तराखंड में पूछा भी जा चुका है कि कुमाऊं के कमिश्नर कौन थे। नोट्स अच्छे से बनाओ, कुमाऊं कमिश्नर बोलेगा तो कौन है? हेनरी रेमजे है। और अगर क्वेश्चन आएगा डिप्टी कमिश्नर के पद पर कौन था that time, तो उसका नाम था बैकेट। बाद में सेटलमेंट अधिकारी भी ये बनता है। तो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में भी कुछ तो नहीं पढ़ा है, साइड में इसलिए खड़ा रह रहा हूं मैं अब, क्योंकि जिससे आप ज़्यादा ज़्यादा देख पाओ स्क्रीन को और लिख पाओ, नोट्स कर पाओ। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई, कहाँ से हुई, क्या सीन है वो पढ़ा दिया, क्यों हुई, कहाँ कहाँ से कौन लीडर था, बहुत ज़्यादा रोल है। अगर मैं क्रांति के अंदर ही घुस गया तो जीके वाला टॉपिक हो जाएगा, उत्तराखंड नहीं पढ़ पाएंगे। That's why I am sorry, but आने वाले समय में जब history पढ़ाऊंगा तो क्लियर पढ़ाऊंगा। वायसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। कुमाऊं का कमिश्नर कौन थे? रेमजे। और डिप्टी कमिश्नर कौन थे? तो बैकेट थे। ये बात कहाँ की मिलती है हमें? उत्तराखंड का स्वतंत्रता संग्राम में योगदान। तो ये डाटा मिलता है हमें। अब उत्तराखंड वालों ने क्या किया भाई? तो उत्तराखंड में इसका विरोध करने के लिए सबसे पहले एक नाम आता है, अब वो नाम आता है kalu mehra जी का। kalu mehra जी के बारे में हम कल भी पढ़ चुके थे लास्ट क्लास डिस्ट्रिक्ट सीरीज में। 1831 में जन्म हुआ था kalu mehra का। और kalu mehra का जो जन्म हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? बिसुंग गांव में हुआ था। और बिसुंग गांव कहाँ पड़ता है आपका? चंपावत में। अगर चीज़ें याद नहीं है तो बार बार लिखो, जितनी बार लिखेंगे चीज़ें उतनी ज़्यादा अच्छे से आपको याद हो पाएगी, इसलिए कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कैसा है कैसा नहीं। अब इनको प्रेरणा मिली बद्रीदत्त पांडे। बद्रीदत्त पांडे के अनुसार, बद्रीदत्त पांडे आपको पता है बद्रीदत्त पांडे के अनुसार, क्योंकि बद्रीदत्त पांडे ने ही एक बुक लिखी है। अब बुक का नाम क्या है? कुमाऊं का इतिहास। बद्रीदत्त पांडे ने बुक लिखी है कुमाऊं का इतिहास। और ये कुमाऊं का इतिहास बुक इन्होंने कब लिखी थी? 1937 में। और उस समय ये बंदा खाली नहीं बैठा था, उस समय इस बंदे को डाला गया था जेल में। और कौन सी जेल में कैद थे? तो बरेली जेल में थे। दो, अब हमने तुम्हें इनके बारे में भी बता दिया है कुछ बेसिक सी बातें, क्योंकि मेरा मुद्दा, मेरा पढ़ाने का स्टाइल तरीका यही है कि जहां पर जो चीज़ आ रही है, चाहे आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, उस चीज़ को वहीं पे फिनिश अप कर दो, उसको वहीं पे पढ़ दो। अरे आएगा तो है तो कंपटीशन एग्जाम का ही पेपर निकालना, तो सब कुछ पढ़ना है। तो चाहे टॉपिक आप हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू कुछ भी पढ़ रहे हो, जीके से समथिंग कुछ ऐसी चीज़ें आ रही जो पेपर में पूछी जा सकती है, उसे वहीं पे क्लियर आउट कर दो। तो बद्रीदत्त पांडे के बारे में पढ़ रहे थे, तो बद्रीदत्त पांडे के बारे में बेसिक सी बातें मैंने लिख दी हैं। पेन का अगर कलर चेंज करूँ तो कौन से कलर से लिखना है?
बताओ, रेड से लिखता हूँ, रेड दिखेगा क्या आपको? बताना। तो कुमाऊं का इतिहास जो है वो उन्नीस सौ सैंतीस में लिखी गई, किसके द्वारा? बद्रीदत्त पांडे के द्वारा लिख लिखी गई थी। और <clears throat> उन्नीस सौ सैंतीस में लिखी थी, जेल में लिखी थी, और कौन से जेल में लिखी थी? बरेली जेल में लिखी थी। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इसी बद्रीदत्त पांडे के अनुसार kalu mehra को अवध के नवाब, और अवध के नवाब का नाम क्या है? वाजिद अली शाह। अवध के नवाब वाजिद अली शाह ने प्रेरणा दी थी कि भाई क्या तू कुमाऊं में अंग्रेजों के खिलाफ लड़, इनकी गुलामी नहीं सहनी। और कुमाऊं में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए क्या क्या बंदे ने कुमाऊं में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए कुमाऊं के युवाओं का एक ग्रुप बना दिया, और जहां जहां उस ग्रुप को अंग्रेज दिखते थे वहां वहां उन अंग्रेजों को मारते थे, अंग्रेजों को परेशान करते थे, अंग्रेजों को लूटते थे। जब अंग्रेजों को मारेंगे, परेशान करेंगे, लूटेंगे, तभी तो छोड़ के जाएंगे, तभी तो देश आजाद होगा। तो क्वेश्चन आएगा kalu mehra को प्रेरणा किससे मिली थी? तो अवध के नवाब से मिली थी, अवध के नवाब वाजिद अली शाह से मिली थी। ये वाला पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और इसीलिए kalu mehra ने एक संगठन बना दिया था, और उस संगठन का नाम क्या है? उस संगठन का नाम था क्रांतिवीर। kalu mehra ने एक संगठन बनाया था और उस संगठन का नाम क्या था? क्रांतिवीर था। ये क्वेश्चन पेपर में भी आता है। और संगठन बनाएगा तो लास्ट क्लास में मैंने आपको पढ़ा भी रखा है यार, अकेला अकेला एक संगठन को चलाना बहुत बड़ी बात है। तो इसके दो दोस्त थे जिसका नाम था आनंद सिंह फर्तियाल और एक का नाम था विशन सिंह फर्तियाल। ये भी मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, बट फिर भी मैंने लिखा थी। kalu mehra का जन्म बद्रीदत्त पांडे के अनुसार अवध के नवाब वाजिद अली शाह ने ही kalu mehra को प्रेरणा दी थी कि अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना है। इसने फिर एक संगठन बनाया प्रेरणा लेके जिसका नाम था क्रांतिवीर। क्रांतिवीर क्या काम करता था? अंग्रेजों को परेशान करने का काम। और इसके सहयोग किसने किया था? इसके दोस्त कौन थे, हेल्पर कौन थे? आनंद सिंह और बिशन सिंह। ये बेसिक सी बातें आपको पता चली होगी कि क्या क्या हो रहा है, क्या क्या नहीं हो रहा है। इन चीजों को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा अगला पॉइंट आपको क्या लिखना है उसको देखते हैं कैसा है। आनंद सिंह, आनंद सिंह और बिशन सिंह अंग्रेजों की चपत में आ जाते, पकड़े जाते हैं, और इसके बाद इनको चांदमारी प्रथा से मार दिया जाता है। चांदमारी प्रथा से अंग्रेज इनकी क्या कर देते, हत्या कर देते। आज़ादी में शहीद में लड़ाई हो, शहीद हो जाते आज़ादी की लड़ाई में। और इनको चांदमारी प्रथा से इनकी हत्या कहाँ पे की जाती है? तो इनकी हत्या की जाती है शायद से फांसी के गधेरे में।
द हैंग्समैन, अंग्रेजी में इसके लिए एक ऐसा टर्मिनोलॉजी आती, द हैंग्समैन, फांसी का गधेरा। अंग्रेजी तो मुझे आती नहीं है, कल परसों किसी ने तो कमेंट भी कर रखा था, पता नहीं मैंने क्या बोला अंग्रेजी में, तो उन्होंने ऐसे कुछ कमेंट कर रखा था कि ऐसे अंग्रेजी है आपकी, समथिंग लाइक दैट। तो अंग्रेजी मुझे आती तो फिर बात ही क्या थी ना, आपकी समझ अंग्रेजी आती है नहीं आती है वो मैटर नहीं, आपकी समझ में आ रही बात है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर करती है। चांदमारी प्रथा से इनकी हत्या करी थी, कहाँ पे? फांसी का गधेरा। इसे, इसके लिए एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल भी की जाती है, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, हैंग्समैन। कभी क्वेश्चन आएगा हैंग्समैन हिल्स या हैंग्समैन <clears throat> वैली, घाटी, तो हैंग्समैन घाटी कहाँ है? तो ध्यान रखना यह घाटी है नैनीताल। क्रांति के दौरान जो भी ज़्यादा उछलता था अंग्रेजों के सामने, क्रांति के दौरान आज़ादी की लड़ाई में जो ज़्यादा योगदान देता था, अंग्रेजों से पकड़ते थे और फांसी पे लटका देते थे यहाँ नैनीताल के एक घाटी में आके, नैनीताल के एक जंगल में आके। तो उसी जंगल में उसी जगह को फांसी का गदेरा या हैंग्समैन वैली कहते हैं, जहाँ पे लोगों को लटका दिया जाता था। तो वही आनंद सिंह और बिशन सिंह को भी मार दिया। और चांदमारी प्रथा क्या होती है? तो चांदमारी प्रथा ये होती है, पहाड़ी पे ले जाकर, पहाड़ी पर ले जाकर, पहाड़ी पर ले जाकर धक्का देना। तो जब फांसी नहीं देते थे तो टॉप पे पहाड़ी पे लेके जाया जाता था और वहां से लात मार के नीचे भेज दिया जाता था। चांदमारी प्रथा, अंग्रेजों ने चांदमारी प्रथा से भी क्रांतिकारियों को मारा है। तो ये तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट कभी क्वेश्चन आएगा चांदमारी प्रथा का संबंध किससे, तो अंग्रेजों की जो मृत्यु देने की वो थी तरीक, तरीका था वो था। ये क्वेश्चन थोड़ा ठीक ठाक है, फांसी का गधेरा का है या हैंग्समैन वैली का है, तो नैनीताल में है। और आनंद सिंह और बिशन सिंह शहीद हो गए थे, kalu mehra तो भग गया था। तो ये था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में, kalu mehra के बारे में, कहाँ से क्या था क्या नहीं था, वो बेसिक सी बातें याद हुई होगी और आपने नोट भी कर ली होगी, ये मैं उम्मीद करता हूँ। आगे बढ़ते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में और चीजें क्या होती है उनको पढ़ने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। अगला पॉइंट है अठारह सौ सत्तावन की ही क्रांति में, 1857 की ही क्रांति में रुहेलखंड। इससे पहले आपने अवध के नवाब पढ़ा, रुहेलखंड के नवाब। रुहेलखंड के नवाब का नाम है खान बहादुर खान। खान बहादुर खान ने <clears throat> काले खान व फजल खान को, काले खान और फजल खान को हल्द्वानी पर कब्जा करने के लिए भेज दिया। हल्द्वानी पर कब्जा करने ले भेज दिया। आइए भी मैं तुम्हें पढ़ा चुका हूँ जिला सीरीज में, कब्जा करने भेजा। आइए मैं तुम्हें तब भी पढ़ा चुका हूँ जब मैंने कुमाऊं कमिश्नर पढ़ाया था। तो क्वेश्चन आएगा हल्द्वानी पर कब्जा कब किया भाई? तो ये मैं तुम्हें पहले भी पढ़ा चुका हूं, 17 सितंबर अठारह सौ सत्तावन। तो ये भी कहीं ना कहीं आज़ादी में योगदान है और 1857 का रिवोल्ट ही हम पढ़ रहे थे। तो क्रांतिकारियों द्वारा हल्द्वानी पे कब कब्जा कर दिया गया था? तो क्रांतिकारियों द्वारा हल्द्वानी पर कब्जा किया गया था 17 ऑफ सितंबर 1857 को, जब आपके मोदी जी का बर्थडे आता है, खतड़ुआ त्योहार मनाया जाता है, यूके ट्रिपल एस सी बनी है। तो 17 सितंबर की हिस्ट्री मैंने आपको पढ़ा रखी है। इससे पहले ये तो तुमने पढ़ रखा था काले खां, बट एक नाम याद रखना, इसके साथ एक और था फजल खां। काले खां का सहयोगी पूछ लिया जाए तो आप क्या करोगे? फजल खां। और इन दोनों ने रेमजे के दौरान, रेमजे का शासनकाल चल रहा था और हल्द्वानी पर कब्जा कर लिया था। और हल्द्वानी पे किसका राज हो गया? क्रांतिकारियों का राज हो गया। तो क्वेश्चन आएगा इनको भेजा किसने? तो रुहेलखंड के नवाब ने। इनको किसने भेजा? रुहेलखंड के नवाब में। अब पीछे देखो इसको किस, इसने किसको भेजा? अवध के नवाब ने। कालू खां को अवध के नवाब में, अ, कालू सॉरी kalu mehra को अवध के नवाब ने, और काले खां को रुहेलखंड के नवाब में। दोनों काले काले, kalu mehra अवध का नवाब, और काले खां रुहेलखंड का नवाब। और इन दोनों का ही योगदान दिखता है 1857 के रिवोल्ट में। kalu mehra के दोस्त कौन थे? आनंद और बिशन। और काले खां का दोस्त कौन है? फजल खां। यार अब देखो क्रांतिकारियों ने हल्द्वानी पे कब्जा कर लिया तो अंग्रेज हाथों पे हाथ धरे बैठे रहेंगे? नहीं, अब अंग्रेज भी तो लड़ेंगे। और मैंने बता दिया तुम्हें इस समय अंग्रेजों का कमिश्नर कौन है? हेनरी रेमजे। पीछे देखो लिखा आया है। तो अब क्या करेगा, एक साइड से तो क्रांतिकारी, एक साइड से तो कौन है? <clears throat> क्रांतिकारी है। क्रांतिकारी कौन? काले खान। एक साइड से तो ये क्रांतिकारी है, काले खान और फजल खान, इन दोनों की सेना लड़ रही है। अब इनके खिलाफ अंग्रेज तो आएंगे, तो इनके साइड विरोध में कौन लड़ती है? इनके विरोध में लड़ती है एक रणवीर सेना। कौन सी सेना लड़ती है? रणवीर सेना। रणवीर सेना कौन सी सेना है? गोरखों की सेना। आप लिख लेना पूरा, मैं तुम्हें बस समझा दूंगा, गोरखों की सेना है। और इधर साइड से एक अंग्रेजी सेना थी जिसका लीडर था मैक्सवेल। मैक्सवेल को तो जानते ही हो ना, परसों कैसे रन मार रहा था मैक्सवेल। तो ये था अंग्रेजी सेना। और इन लोगों ने 18 सितंबर को, इन लोगों ने 18 सितंबर को वापिस से हल्द्वानी को क्या कर लिया था? आजाद कर लिया था। फिर वो अंग्रेजों के पास चला गया। रणवीर सेना नेपाली सैनिकों की ऐसी सेना है जो अंग्रेजों की मदद करती थी। तो क्वेश्चन आएगा रणवीर सेना क्या है? तो रणवीर सेना गोरखाओं की सेना है, और गोरखाओं की वह सेना जिसका काम होता था अंग्रेजी सेना का मदद करना। जब गोरखाओं के साथ अंग्रेजों ने <clears throat> संगोली की संधि करी थी ना, तो उसी संधि में दोस्त एक वो कर लिया था हस्ताक्षर कि भाई आज के बाद जब भी हमें ज़रूरत हो कि तुम्हारी मदद की तो तुम हमारी मदद करोगे। तो गोरखा उसी वादे के अनुरूप आज अंग्रेज़ों को मदद थी तो अपनी सेना लेके आए हल्द्वानी में और अंग्रेज़ों की मदद करी या मैक्सवेल की मदद करी। क्वेश्चन आएगा, हल्द्वानी को आज़ाद करने के लिए अंग्रेज़ों का लीडर कौन था? तो उसका नाम था मैक्सवेल। एक और नाम आता जिसका नाम था चैपल। तो लिखना होगा तो लिख लेना मैक्सवेल प्लस चैपल। <clears throat> और हल्द्वानी को वापस आज़ाद करा देते 18 सितंबर को। तो ये था हल्द्वानी पर कब्जा भी हो गया था, कैसे कैसे कब्जा हुआ था वो भी मैंने आपको बता दिया है, तो ध्यान रखना क्या है और क्या नहीं, ठीक है। तो ये था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। सुदर्शन शाह का नाम तो सुना है, टिहरी का राजा है सुदर्शन शाह, इसका नाम तो सबने सुना है। इसके अलावा मोती राम शाह और कुंदन लाल शाह। मेरे दोस्त क्वेश्चन दिया आएगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान टिहरी का राजा कौन है? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान टिहरी का राजा, टिहरी का राजा कौन है भाई? सुदर्शन शाह। और मैंने तुम्हें टिहरी भी पढ़ा रखा, अंग्रेज भी पढ़ा रखा history में, बहुत अच्छे से history पढ़ाई है। जो आज पहली बार चैनल पे आ रहा है एक बार history पढ़ के आओ फिर पता लगेगा। मगर तुम लोगों को पढ़ा रखी है तो आपने देखा होगा इस सुदर्शन शाह को तो राजा ही किसने बनाया? अंग्रेजों ने। तो यार आज अंग्रेजों को जरूरत थी तो सुदर्शन शाह मदद करेगा कि नहीं करेगा? क्योंकि सुदर्शन शाह की भी तो मदद अंग्रेजों ने करी थी गोरखाओं से, हाँ कि ना? तो जब अंग्रेजों ने सुदर्शन शाह की मदद करी है तो अब सुदर्शन शाह भी अंग्रेजों की मदद करेगा। तो सुदर्शन शाह ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों की मदद करी थी। ये अंग्रेजों के साइड से लड़ रहा था, या बोल सकता हूं मैं रेमजे के साइड से लड़ रहा था। अपनी सेना भेजी इसने और रेमजे की क्या करी? मदद करी। ऐसा कोई पॉइंट बनेगा कि टिहरी के किस नरेश ने क्रांति में रेमजे की मदद करी? भाई तो रेमजे के शासनकाल में राजा कौन है? सुदर्शन शाह। तो आप कर पाओगे। दो लोग हैं, मोती राम शाह और कुंदन लाल शाह। भाई ये history की किताबों में इन दोनों का नाम है और आजकल उत्तराखंड के पेपर में कुछ भी पूछा जा सकता है। तो इन्होंने भी अंग्रेजों की मदद करी, आर्थिक सहायता करी, मतलब अंग्रेजी सैनिक सैनिकों को पैसा दिया होगा, रेमजे को पैसा दिया, आर्थिक सहायता करी और इसके अलावा इंपॉर्टेंट करके सेना के लिए राशन प्रोवाइड करवाया, सेना के लिए राशन दिया। तो निम ऐसा नाम आ जाएगा, देखो कितना मस्त क्वेश्चन बनेगा, सुदर्शन शाह, मोतीराम शाह और कुंदन शाह और नोटा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों की मदद किसने करी? तो हम सोचेंगे सुदर्शन शाह ने करी और ये टिक कर देंगे, या इसका सही आंसर, सॉरी नोटा की जगह इसका ऑप्शन होगा ऑल, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑल हो जाएगा, क्योंकि कुंदन लाल शाह ने भी मदद करी है, मोतीराम शाह ने भी मदद करी है और सुदर्शन शाह ने भी मदद करी है।
तो ये था 1857 का रिवोल्ट। होपफुली समझ में आया होगा आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। kalu mehra का पॉइंट बता दिया था, kalu mehra के दोस्त भी बता दिए थे, आनंद सिंह, बिशन सिंह। kalu mehra को किसने भेजा था, kalu mehra ने कौन सा संगठन बनाया था, डन। उसके बाद रुहेलखंड के नवाब ने किसको भेजा था, kalu mehra का दोस्त कालू मेहरा के साथ <clears throat> काले खां को। काले खां के साथ कौन आया था, फजल खान। इन्होंने हल्द्वानी पे कब्जा किया, कब किया था, सेवनटीन ऑफ सितंबर को। फिर अंग्रेजों ने अपनी सेना भेजी, किसके नेतृत्व में, मैक्सवेल के नेतृत्व में, और 18 सितंबर को हल्द्वानी आ जाता। मैक्सवेल की मदद करने के लिए रणवीर सेना आती है, मैक्सवेल की मदद करने के लिए सुदर्शन शाह टिहरी की सेना आती है, कुंदन लाल शाह और मोतीराम शाह भी इनको सैनिकों को पैसा वेतन देता है और मदद करते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ये देश की पहली आज़ादी की लड़ाई थी और इसमें उत्तराखंड का जो एक सूक्ष्म योगदान था, उत्तराखंड का जितना भी योगदान था वो मैंने तुम्हें बता दिया कि कहीं ना कहीं उत्तराखंड का योगदान तो इसमें जरूर है। तो ये वाला पॉइंट आप लिख लीजिएगा, क्या है क्या नहीं है, कैसा है कैसा नहीं है, ठीक है। अब पढ़ते आगे, अठारह सौ सत्तावन हो गया आपका। अगली हेडिंग 1870। 1870 में क्या बनता है, अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब। अभी मैं तुम्हें ये पढ़ा नहीं रहा हूं, अभी मैं तुम्हें क्या पढ़ा रहा हूं, आजादी में योगदान। तो अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब बनता है और अमो-, अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब द्वारा ही 1871 में क्या निकाला जाता है, अल्मोड़ा अखबार निकाला जाता है। कौन है इसके संपादक पहले, बुद्धि बल्लभ पंत। कौन है संपादक, बुद्धि बल्लभ पंत। आप ये ना सोचे कि मैं इतना ही पढ़ाऊंगा, अरे भाई डिटेल में पढ़ेंगे। जब आप उत्तराखंड की पत्रकारिता पढ़ोगे ना, उधर मैं इसको डिटेल में बताऊंगा कब कब कौन कौन से संपादक इसके चेंज होते हैं, और इसके पीछे बंद होने के पीछे भी बद्रीदत्त पांडे का बड़ा योगदान है, क्योंकि वो बहुत उग्र लिखते थे। तो सारी कहानियां सुनाऊंगा यार। अभी तो हम स्वतंत्रता संग्राम में आंदोलन में योगदान पढ़ रहे हैं, तो स्वतंत्रता के आंदोलनों में इस अल्मोड़ा अखबार का क्या योगदान है तुम ही सोचो। आजकल तो नरेंद्र मोदी जी बोल रहे हैं कि 9 तारीख से नोट बंद, तो हमारे उसी टाइम नोट बंद हो गए। उन्होंने बोला 3 तलाक बंद, तो उसी टाइम हमें खबर पहुंच जाती है। वो बोलते चंद्रमा ने मिशन भेजा और हमको तुरंत खबर पता चल जाती है। मगर that time eighteen century में कैसे पता लगता होगा? इंटरनेट तो है ही नहीं, जो कि संचार का सबसे तीव्रगामी माध्यम है। मोबाइल है ही नहीं, तो कैसे पता लगता था? पत्र पत्रिकाओं से ही चीजें पता लगती थी। तो अल्मोड़ा अखबार का बड़ा योगदान है, पत्र, पत्र पत्रिकाओं का बड़ा योगदान है स्वतंत्रता के आंदोलनों में। जो देश में चीजें होती थी उसको पहाड़ों में या उत्तराखंड में लागू कराने के लिए पत्र पत्रिकाएं तो मैसेज पहुंचाते थे कि देश में ऐसा हो गया, तुम भी करो। तो इसलिए हम बेसिक सी बातें लिख रहे हैं, बाकी जिस दिन पत्र पत्रिकाएं पढ़ाऊंगा ना उस दिन डिटेल में पढ़ाऊंगा, चिंता ना करो आप। तो 1870 में अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब बना और 1871 में इसी डिबेटिंग क्लब ने अल्मोड़ा अखबार निकाल दिया था। और इसमें भी एक पॉइंट ध्यान रखना, किसके कहने पे निकाला था, किसके परामर्श पे निकाला था? तो अंग्रेजों ने एक परामर्श दिया था जिसका नाम है विलियम क्यूअर। तो विलियम क्यूअर ने ही इन लोगों को एक आइडिया दिया था कि आपको एक न्यूज़पेपर निकालना चाहिए जो आपकी बात को ज़्यादा लोगों तक पहुंचाए। मैं अपनी बात को इतने लोगों तक कैसे पहुंचा रहा हूं? इंटरनेट के थ्रू। उस समय तो इंटरनेट था ही नहीं, तो अपनी बातों को ज़्यादा लोगों तक कैसे पहुंचाऊंगा? पत्र पत्रिका या न्यूज़पेपर के थ्रू। तो क्वेश्चन आएगा कि अल्मोड़ा अखबार तो कौन संपादक है? बुद्धि बल्लभ पंत। कब निकला? अठारह सौ इकहत्तर में। बट किसके परामर्श से निकला? किसने कहा था कि अल्मोड़ा अखबार होना चाहिए, आपको एक संपादक का कार्य करना चाहिए, आपको एक प्रिंटिंग प्रेस खोलनी चाहिए? वो था विलियम क्यूअर। जैसे हम पढ़ते हैं ना दोस्त कि अंग्रेजों ने ही कांग्रेस पार्टी बनाई और कांग्रेस ने ही अंग्रेजों को देश से बाहर निकाल दिया था। वही अंग्रेजों ने ही कहीं ना कहीं इसका आइडिया दिया था और अल्मोड़ा अखबार बाद बाद में अंग्रेजों के खिलाफ छापने लग गया था, जब बद्रीदत्त पांडे इसके अध्यक्ष बने थे, संपादक बने थे, और फिर अल्मोड़ा अखबार बंदी हो जाता है। तो बड़ी रोचक सी कहानी है, पत्र पत्रिकाओं में पढ़ेंगे। फिलहाल आपका अगला पॉइंट क्या था? 1870 में बना अल्मोड़ा अखबार और 1871 में इन्होंने क्या निकाल दिया था? सॉरी, अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब बना 70 में और 71 में अल्मोड़ा अखबार आया। कौन था संपादक? बुद्धि बल्लभ पंत। परामर्श किसने दिया, किसके कहने पे निकाला? तो विलियम क्यूअर की मदद से निकाला था। ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, आपको पता होना चाहिए। अगली डेट है अठारह सौ तिरासी। अठारह सौ तिरासी इंपॉर्टेंट करके इस पॉइंट को याद करेंगे। मैं यहां पे लिख रहा हूं <clears throat> तो लिखिएगा साथ साथ में, बुद्धि बल्लभ, बुद्धि बल्लभ पंत की अध्यक्षता में, बुद्धि बल्लभ पंत की अध्यक्षता में अल्मोड़ा में इल्बर्ट बिल का समर्थन किया गया। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अल्मोड़ा में इल्बर्ट बिल का समर्थन कब किया गया था? अल्मोड़ा में इल्बर्ट बिल का समर्थन कब किया गया था? इल्बर्ट बिल, अरे अल्मोड़ा में इल्बर्ट बिल का समर्थन कब किया गया था? लिखा तो अठारह सौ तिरासी में। और इल्बर्ट बिल का समर्थन के लिए अध्यक्षता कौन करता है? बुद्धि बल्लभ पंत करता है। कहां पे होता है इल्बर्ट बिल का समर्थन? अल्मोड़ा में। सर ये तो याद कर लेंगे कि इल्बर्ट बिल का समर्थन के लिए उत्तराखंड में बैठकें या मीटिंग्स कब हुई थी? सर अठारह सौ तिरासी में हुई थी। सर ये भी याद कर लेंगे कि कौन करता है? बुद्धि बल्लभ पंत करता है। सर ये भी कर लेंगे कहाँ पे करता है? अल्मोड़ा में। पर मुद्दा ये कि इल्बर्ट बिल होता क्या है, ये इल्बर्ट बिल था क्या कि जिसका समर्थन करने के लिए इसमें से रैलियां निकाली गई। ठीक है, तो ये इल्बर्ट बिल को समझने के लिए हमको बोर्ड पर ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप ना भी लिखोगे ना तो इल्बर्ट बिल अगर मैं एक लाइन में बोलूंगा ना तो एक लाइन में ये बोलूंगा मैं, सभी जज समान थे अकॉर्डिंग टू इल्बर्ट बिल। अब इसको समझ लो, मैं तुम्हें समझा देता हूं अपनी लैंग्वेज में, आप लिखना, ज्यादा लिखना उचित नहीं है, बस इतना पे, इतने में ही आप समझ जाओगे। सुनो, अभी तक जो जज बनता था ना, जज, तो जज अंग्रेज भी बनते थे और जज इंडियन भी बन जाते थे, मगर जो अंग्रेज जज थे ना, वो अंग्रेजों के फैसले सुनाते थे। अगर एक इंडियन और एक अंग्रेज की लड़ाई हो गई तो जज हमेशा अंग्रेज होगा, और अंग्रेज कभी भी ऐसा फैसला नहीं सुनाता था जो इंडियन के हित में हो, वो हमेशा ऐसा फैसला सुनाता था जो अंग्रेजों या ब्रिटिशर्स के ही हित में हो। जज होने के बाद भी गलत फैसला सुना देता था। अब ये इंडियन जज था ना, इसको अंग्रेजों के मुद्दे सुनने का अधिकार ही नहीं था। इंडियन जज वही फैसले सुनता था जिसमें इंडियन और इंडियन की लड़ाई हो रही होगी। और समटाइम इंडिया का जज अगर किसी अंग्रेज और किसी इंडियन की लड़ाई का फैसला भी सुना रहा है तो ऊपर से पहले ही ऑर्डर आ जाता था कि इसको सजा नहीं देनी, क्या सजा देनी है, क्या फैसला सुनाना है। कुल मिला के अंग्रेजी या अंग्रेजी वकालत या अंग्रेजी शासन के अंडर में काम करना पड़ता था, अंग्रेजों के खिलाफ कभी भी फैसला नहीं सुनाना पड़ता था, चाहे उसने उल्टे काम भी किए हों। तो इंडिया के जजों को तो अंग्रेजों के फैसले सुनने का अधिकार ही नहीं था, और समटाइम अधिकार मिलता भी तो फैसला ऊपर से ही आता था कि इसको बचाना है, चाहे इसने उल्टे काम भी किए हो। तो जजों में समानता नहीं थी। तो इल्बर्ट बिल आता है और इल्बर्ट बिल क्या बोलता है कि सभी जज समान होने चाहिए। जो भारतीय जज थे ना, भारतीय जज, उनको भी पावर मिल गई थी अंग्रेजी जजों के समान इक्वल फैसला सुनाने का, चाहे अंग्रेज है चाहे इंडियन है, जो सही है वही फैसला सुनाएंगे। अब समझ में आया इल्बर्ट बिल क्या है? सभी जज समान। और इल्बर्ट के बिल का समर्थन किसके द्वारा किया गया था? बुद्धि बल्लभ पंत के द्वारा किया था। और कहाँ पे किया गया था? अल्मोड़ा में किया गया था। और कब किया गया था? अठारह सौ तिरासी में। Is that clear? ये बात समझ में आई तुम्हारी? हाँ कि ना? देखो इसमें एक कहानी आती है, हिंदी में तुम्हारे सिलेबस में भी है, जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद बहुत अमीर थे पहले, और जयशंकर प्रसाद भी को अंग्रेजी वका, वक, अंग्रेजी हुकूमत ने जज की नौकरी दी थी। अब जज की नौकरी दी थी तो जयशंकर प्रसाद तुम्हारे हिंदी के सिलेबस में तब कहानी बता रहा हूँ, जब हिंदी पढ़ाऊंगा ना कभी हिंदी के लेखक तो आराम से बता दूंगा हर एक किसी की कहानी। तो जयशंकर प्रसाद जज बनता है, जयशंकर प्रसाद बोलता है फैसला सुनाने के लिए ना, अगर इंडियन और अंग्रेज की लड़ाई हो रही तो फैसला ऊपर से ही आता था, प्रेशर रहता था, डरना पड़ता था, वो पहले ही बता देते थे कि यह फैसला सुनाना है। तो मेरा जज बन के फायदा क्या जब फैसला तुम ही सुना रहे हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि अंग्रेजों द्वारा दी गई नौकरी का त्याग भी नहीं कर सकते। अगर अंग्रेजों ने नौकरी दी है और जयशंकर प्रसाद सीधा बोलेगा मैं नहीं करना नौकरी, तो अंग्रेज उसका भी बुरा मानेंगे कि हमारी कहना नहीं मान रहा, हमारा कहना नहीं मान रहा, हमारी बात का अवहेलना कर रहा है तो उसका भी सजा। तो जयशंकर प्रसाद दिमागदार थे, जयशंकर प्रसाद को हिंदी में पढ़ते हैं। देखो कितने विद्वान थे, इन्होंने ऐसे सर्टिफिकेट बनाए उस समय, ऐसे मेडिकल सर्टिफिकेट बनाए उस समय, और ऐसी अफवाहें फैला दी कि मेरे कान फूट गए, मैं कान नहीं सुन पा रहा हूँ। और जज का जब फैसला सुनाना होता है तो जज सुनेगा तभी तो फैसला सुनाएगा, जब वकील कुछ बोलेगा। और जयशंकर प्रसाद बोलता मैं सुन ही नहीं पा रहा हूँ, मैं सुन ही नहीं पा रहा हूँ। तब अंग्रेजों ने बोला, यार जब सुन ही नहीं पा रहा तो इसका जज की नौकरी से हटाओ। तब अंग्रेजों ने नौकरी से ही हटा दिया। तब भाई ने लिखाई पढ़ाई करी और आज जयशंकर प्रसाद कहाँ से कहाँ है, अदरवाइज शायद से किताबों में पढ़ते भी नहीं। तो फिलहाल इस कहानी का मोटो ये है कि अठारह सौ तिरासी में आया था इल्बर्ट बिल। इल्बर्ट बिल का समर्थन किया था बुद्धि बल्लभ पंत ने, कहाँ पे किया था? अल्मोड़ा में। इल्बर्ट बिल क्या होता है वो मैंने तुम्हें समझा दिया है, बाकी कुछ नहीं है। अगली हेडिंग लिखेंगे, अगला पॉइंट लिखेंगे अठारह सौ सत्तानवे। अठारह सौ सत्तानवे में क्या होता वो देखते हैं। अठारह सौ सत्तानवे में हरिद्वार में कुंभ का मेला लगा था और इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आए थे दयानंद, दयानंद सरस्वती। दयानंद सरस्वती जी आए थे किसमें? कुंभ में शामिल होने के लिए। और तब इन्होंने हरिद्वार में पाखंड खंडनी पताका फहराई। पाखंड खंडनी पताका हरिद्वार में कब फहराई गई? अठारह सौ सत्तानवे में। और किसके द्वारा फहराई गई? दयानंद सरस्वती द्वारा। पाखंड खंडनी, पाखंड का खंडन करो, ये वो दौर दौर है हमारे देश में जब सबसे ज्यादा क्या चल रहा था? धर्म परिवर्तन चल रहा था। लोग क्रिश्चियन धर्म को ज्यादा अपना रहे थे, नॉट के मुस्लिम। अंग्रेज आए थे और इसके बारे में भी तुमने पढ़ा होगा, अंग्रेजों द्वारा एक एक्ट लाया, लाया गया था। यह नेशनल जीके का क्वेश्चन है, 1813 का एक्ट। तो 1813 के एक्ट में क्या था? ईसाई मिशनरियों का आगमन। ईसाई मिशनरियों का आगमन। तो कौन से एक्ट के दौरान ईसाई मिशनरी भारत में आए थे धर्म प्रचार के लिए? तो 1813 का वो एक्ट था। मतलब अंग्रेजों के पादरी इंडिया आने लग गए थे, यहाँ पे तो कोई था नहीं ना क्रिश्चियन, और यहाँ पे वो अपना धार्मिक भाषण देते थे और लोगों को मोटिवेट करते थे कि हमारा धर्म एक्सेप्ट करो। वर्तमान में भी हमारे संविधान के अनुसार आप कोई भी धर्म अपना सकते हो अगर आप 18 प्लस हो। आपको हिंदू बनना है, मुस्लिम बनना है, क्रिश्चियन बनना, सिख, बौद्ध, ईसाई, जो बनना आप बनो, मगर आप किसी भी धर्म के डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकते। तो 1813 का जो एक्ट आया था उसमें ईसाई मिशनरी भारत में आए थे, ईसाई पादरी भारत में आए थे और उन्होंने यहाँ के लोगों को धर्म परिवर्तन करने के लिए बड़ी प्रेरणा दी कि आप क्रिश्चियन धर्म अपनाओ, कहाँ हिंदू धर्म में हो।
ये जीके का फैक्ट है। और इसी के दौरान तुरंत तुरंत लोग हमारे देश में तो धर्म के प्रति लोग बड़े कट्टर है, धर्म के लिए जाने चले जाते हैं, धर्म के प्रति, धर्म के लिए, धर्म के नाम हमारे देश का वोट बैंक हिल जाता है, सरकारें गिर जाती है वर्तमान में भी। तो दयानंद सरस्वती जब आए थे, देखो तेरह के बाद अठारह सौ सत्तानवे, ये वो दौर चल रहा है जब ईसाई मिशनरी अपने इस जाल में लोगों को फंसा चुके हैं और इनको पता चल गया है धर्म परिवर्तन कराना है तो सिर्फ गरीब जनता पे ध्यान दो। और इन्होंने गरीब लोगों पे ध्यान दिया और इनको पैसे का लालच दिया, जमीन का लालच दिया और इन लोगों ने धर्म ही चेंज कर दिया। और उत्तराखंड में लोग या भारत में लोग क्रिश्चियन धर्म अपनाने लग गए ज़्यादा मात्रा में। यार सबसे बड़ा धर्म तो जिंदा रहने का ही है, पेट का ही है। और जनता गरीब होगी, उसको पैसे दे दिए होंगे दुनिया भर के, या जमीनें दे दी होंगे, तो उन्होंने क्रिश्चियन धर्म अपना दिया, क्या दिक्कत है। तो इसी समय ये जो है ना दयानंद सरस्वती कुंभ मेला हरिद्वार की यात्रा कब करी, क्वेश्चन आएगा अठारह सौ सत्तानबे में। हरिद्वार में पाखंड खंडनी पताका कब फहराएगी, अठारह सौ सत्तानबे में। मतलब झंडा फहरा दिया और सभा बना दी कि जो क्रिश्चियन धर्म का पाखंड चल रहा है ना इसको समाप्त करेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए, हमारे जो भाई बहन है वो धर्म कन्वर्ट मत करवाओ उनमें जबरदस्ती। तब बैलगाड़ी से, तब बैलगाड़ी से हरिद्वार, बैलगाड़ी से हरिद्वार टू देहरादून की क्या करी थी, यात्रा करी किसने, दयानंद सरस्वती ने। और देहरादून में दिए भाषण, और भाषण में धर्म परिवर्तन करने से बहुत लोगों को बचाया, धर्म परिवर्तन करने से लोगों को बचाया और लोगों को भाषण दिए कि भाई क्यों धर्म परिवर्तन कर रहे हो, क्यों दूसरे का धर्म एक्सेप्ट कर रहे हो, ऐसा नहीं। तो क्वेश्चन आ सकता है कि निम्न में से किसने देहरादून में धार्मिक भाषण दिए थे, दयानंद सरस्वती ने। कब दिए थे, अठारह सौ सत्तानवे में। हरिद्वार में पाखंड खंडनी पताका किसके द्वारा फहराए गए थे, दयानंद सरस्वती के द्वारा। तो क्वेश्चन का सिनेरियो कैसे भी बन सकता है, आजकल उत्तराखंड के एग्जामों का आप पैटर्न आप देख रहे होंगे, ऐसा ऐसा क्वेश्चन बन रहे हैं हम सोच भी नहीं सकते। तो ये सारा दारोमदार किसके कंधों पे है, धर्म परिवर्तन रोकने से दयानंद सरस्वती के ऊपर। और दयानंद सरस्वती के बारे में बीपीडीओ के पेपर में भी आया था। और हमेशा मैं आपको क्या लिखाता रहता हूँ, हमेशा मैं आपको लिखाता रहता हूँ एक्स्ट्रा फैक्ट। तो उत्तराखंड से हटके लिखना होगा। तो इसी दयानंद सरस्वती ने अठारह सौ पिचहत्तर में बनाया था आर्य समाज, अठारह सौ पिचहत्तर में बनाया था आर्य समाज। अभी आर्य समाज को पढ़ने वाले हम उत्तराखंड में। और आर्य समाज बनाया कहाँ पे था, मुंबई में बनाया था। आर्य समाज कहाँ पे बनाया था, मुंबई में। और दयानंद सरस्वती का नाम क्या है, अगर क्वेश्चन आएगा दयानंद सरस्वती का रियल नेम क्या है, तो दयानंद सरस्वती का रियल नेम है मूल शंकर। तो दयानंद सरस्वती का रियल नेम क्या है, मूल शंकर।
ये एक्स्ट्रा फैक्ट तो लिखने होंगे तो लिखिएगा। फिलहाल आपका स्वतंत्रता आंदोलनों में या धार्मिक आंदोलनों में एक नाम इल्बर्ट बिल के बाद कौन सी डेट आई थी? दयानंद सरस्वती वाला पॉइंट आया था, अठारह सौ सत्तानवे वाला पॉइंट आया था, और उम्मीद करता हूँ तुमने वो वाला पॉइंट भी लिख दिया होगा क्या है और क्या नहीं। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। ठीक है, अगला पॉइंट लिखेंगे, तेईस दिसंबर 1912। ये क्वेश्चन ना केबीसी में एक करोड़ का पूछा गया था, केबीसी अगर कोई देखता है तो। 1912 को क्या हुआ था? Lord Hardinge bomb case. और लॉर्ड हार्डिंग बम केस कहां पे हुआ था? दिल्ली में हुआ था, चांदनी चौक में। ठीक है, इसकी प्लानिंग उत्तराखंड में हुई थी, इसकी प्लानिंग उत्तराखंड के एफ आर आई में की गई थी। अब उत्तराखंड के एफ आर आई में जॉब कौन कर रहा है, कौन था यहाँ पे क्लर्क का काम कर रहा क्रांतिकारी, इनका नाम है रास बिहारी बोस। रास बिहारी बोस आएगा निम्न में से किस क्रांतिकारी का संबंध। ओहो, लाइट ही चले गई दोस्त, अब इससे आगे की वीडियो कल ही बनेगी, लाइट चले गई है।